Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 67 है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रदर्शन को, अपने तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय खेल भारत में प्रारंभ किया गया था? तो दोस्तों, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा स्नूकर व बैडमिंटन, ऑप्शन नंबर बी। यानी स्नूकर, बैडमिंटन और शतरंज भारत में प्रारंभ किया गया था और यहीं से वह विदेशों में विस्तार हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 वर्ष तक के बच्चों के लिए क्रिकेट की कौन सी प्रतियोगिता होती है? तो दोस्तों, 16 वर्ष तक के बच्चों के लिए क्रिकेट की प्रतियोगिता होती है Vijay Merchant trophy. Option number B correct होगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, विजय मर्चेंट ट्रॉफी। एंड दोस्तों, देवधर ट्रॉफी जो है सीमित ओवर की अंतर क्षेत्रीय क्रिकेट प्रतियोगिता है। जो विजय मर्चेंट ट्रॉफी है सोलह सोलह वर्ष से कम आयु के लिए है। रणजी ट्रॉफी अंतर क्षेत्रीय क्रिकेट प्रतियोगिता है। कुछ बिहार ट्रॉफी जो है 19 वर्ष से कम आयु के लड़कों की अंतर क्षेत्रीय क्रिकेट प्रतियोगिता है। नेक्स्ट है, देवधर ट्रॉफी प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? क्रिकेट से। नेक्स्ट है, 2010 फीफा फुटबॉल विश्व कप का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो दोस्तों, 2010 फीफा फुटबॉल विश्व कप का प्रतीक चिन्ह था जाकुमी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। और 2010 का फीफा विश्व कप फुटबॉल विश्व कप हुआ कहाँ पे था? तो यह हुआ था अफ्रीका में और शुभंकर था जाकुमी। एंड बीसवें विश्व कप फुटबॉल का आयोजन 2014 में ब्राजील में हुआ था। इसका शुभंकर फिलोफुलेको था। वर्ष 2014 के फीफा विश्व कप का विजेता था जर्मनी और उप विजेता अर्जेंटीना। एंड दोस्तों, 21वें फीफा विश्व कप 2018 का आयोजन कहाँ पे हुआ था? रूस में। इसका शुभंकर क्या था? जब जबीवाका। एंड 2022 का विश्व कप फुटबॉल कहाँ पे होगा? तो कतर में होगा, दोहा कतर में होगा, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेसबॉल वर्ल्ड सीरीज की शुरुआत कब की गई? तो बेसबॉल वर्ल्ड सीरीज की शुरुआत 1903 ईस्वी में हुआ था। इसका पहला विजेता बोस्टन अमेरिकन्स था। वर्ल्ड सीरीज के विजेता की को दी जाने वाली ट्रॉफी कमिश्नर्स ट्रॉफी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेडरेशन कप प्रतियोगिता किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों यहाँ पे फेडरेशन कप प्रतियोगिता जैसा कि हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल खेल से तीनों से संबंधित है। इसमें से हॉकी में फेडरेशन कप महिला के लिए प्रतियोगिताएं कराई जाती हैं। नेक्स्ट है, वर्ष 2001 में संपन्न महिला क्रिकेट का विश्व कप किसने जीता था? तो वर्ष 2001 में जीता था न्यूजीलैंड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो हज़ार क्रिकेट का पहला विश्व कप कब हुआ था? तो 1975 में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। यानी एक दिवसीय मैचों की वर्ल्ड कप प्रतियोगिता चार वर्ष के अंतराल पर कराई जाती है। प्रथम वर्ल्ड कप प्रतियोगिता वर्ष 1975 में कराई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टिसाइन बोर्ड किस खेल प्रतियोगिता से संबंधित खेल उपकरण है? तो प्लास्टिसाइन बोर्ड किसमें देखा जाता है अक्सर दोस्तों? लंबी कूद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्तर की स्कूल खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन कौन कराता है? तो राष्ट्रीय स्तर की स्कूल खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन कराता है एसजीएफआई, यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है school game federation of India कराता है। एंड दोस्तों साई का फुल फॉर्म होता है sports authority of India, IOA का फुल फॉर्म होता है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन। एंड दोस्तों खेलो इंडिया भी राष्ट्रीय स्तर की वार्षिक खेल प्रतियोगिता आयोजन है। खेलो इंडिया का प्रथम संस्करण 2018 में नई दिल्ली में एंड द्वितीय संस्करण 2019 जनवरी में पुणे महाराष्ट्र में एंड तृतीय संस्करण जनवरी 2020 में गुवाहाटी असम में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर विश्वविद्यालयी खेल प्रतियोगिताओं में भाग लेने वाले विद्यार्थी की आयु अधिक से अधिक होनी चाहिए, तो कितने वर्ष होने चाहिए? 25 वर्ष। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंस्ट्रा इंट्रामुरल प्रतियोगिता से आप क्या समझते हैं? इंट्रा यानी कि अंदर, यानी कि संस्थान के भीतर आयोजित प्रतियोगिता को हम कहते हैं इंट्रामुरल। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। इंट्रामुरल किसी संस्थान की चार दीवारी के अंदर किसी एक ही संस्थान के खिलाड़ियों में आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता है। इंट्रामुरल प्रतियोगिताओं का लाभ यह है कि यह एक ही संस्थान के लगभग सभी छात्रों को इस प्रतियोगिता में सम्मिलित कर शिक्षा के उद्देश्य बालक का संपूर्ण विकास के लक्ष्य की प्राप्ति की जाती है। एक्स्ट्रामुरल प्रतियोगिताएं विभिन्न संस्थानों के खिलाड़ियों के मध्य आयोजित की जाती हैं। ऐसी प्रतियोगिताओं में संस्थान के चुने हुए खिलाड़ी अपने कौशल का खेलकूद में प्रदर्शन कर अपने संस्थान के लिए सम्मान दिलाने का प्रयत्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्था अंतर्गत इंट्रामुरल प्रतियोगिता होती है। संस्था के अंदर, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संस्थान की चार दीवारों के अंदर आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता है तो कौन सा है? इंट्रामुरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न संस्थानों के खिलाड़ियों के मध्य आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता कहलाती है। तो विभिन्न संस्थानों के खिलाड़ियों के मध्य तो एक्स्ट्रा मुरल कहलाती है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, इंट्रामुरल कार्यक्रम छात्रों में कैसी भावना उत्पन्न करता है? भागीदारी। इसमें से किस संस्था को प्रतिवर्ष अंतर विश्वविद्यालय प्रतियोगिता कराने का उत्तरदायित्व होता है? तो अखिल भारतीय विश्वविद्यालय संगठन का खेल प्रकोष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किनको स्कूल में होने वाले इंट्रामुरल समिति का चेयरमैन होना चाहिए? तो इंट्रामुरल के निदेशक को होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ इक्यानवे में मर्डेका कप जीतने वाले द, जीतने वाला दल था। तो उन्नीस सौ इक्यानवे मर्डेका कप कौन जीता था? तो Admira Wacker Australia. Option number B correct होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडलीय खेलों का आरंभ कब हुआ था? तो कब हुआ था? 1930 में हैमिल्टन के, कनाडा के हैमिल्टन शहर में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। यह भी चार वर्ष के अंतराल पर आयोजित होता है। जैसे कि दोस्तों इसको कई नामों से जाना जाता था, British Empire Games, Friendly Games, British Commonwealth game. जैसा कि 1978 से इसे commanwelth गेम्स या राष्ट्रमंडल मंडल खेल कहा जाता था। उसके पहले ब्रिटिश एम्पायर या फ्रेंडली गेम्स या ब्रिटिश गेम्स कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 2006 के राष्ट्रमंडलीय खेल कहाँ हुए थे? तो कहाँ हुए थे? मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में हुआ था 2006 का। ये 2005 यूपी टीजीटी का पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। आपसे अब पूछेगा तो आगामी का पूछ सकता है या एक पीछे का पूछ सकता है। जैसे कि 2018 का राष्ट्रमंडल खेल कहाँ हुआ था? गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। एंड 2022 का कहाँ होगा? तो बर्मिंघम में हुआ होगा। 2022 का कहाँ होगा? बर्मिंघम में होगा। तो ये आपसे पूछ सकता है। एंड दोस्तों 2014 का कहाँ हुआ था? ग्लासगो स्कॉटलैंड में। 2010 का नई दिल्ली भारत में हुआ था। तो ये भी पूछ सकता है कि राष्ट्रमंडल खेल भारत में कब हुआ था? तो 2010 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2010 के राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित होंगे या कहाँ आयोजित हुआ था, ऐसे पूछ सकता है। तो नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस शहर की पहचान करें जहां वर्ष दो बीस सौ बाईस में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया जाएगा। तो बीस सौ बाईस में कहाँ किया जाएगा दोस्तों? तो यह किया जाएगा बर्मिंघम में किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा? बर्मिंघम में किया जाएगा। और 2018 का कहाँ हुआ था? गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2018 में भारत द्वारा कितने स्वर्ण पदक जीते गए थे? तो दोस्तों यहाँ पे 26 स्वर्ण पदक जीते गए थे 2018 के क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में जो आयोजित हुआ था राष्ट्रमंडल खेल। 26 स्वर्ण पदक, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इसमें 26 स्वर्ण, 20 रजत और 20 कांस्य पदक सहित कुल छियासठ पदक भारत जीता था। एंड इसमें ऑस्ट्रेलिया प्रथम स्थान पर आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही मिलान करना है। एक तरफ प्रतियोगिता का नाम है, एक तरफ खेल का नाम है। एक तरफ है C K Naidu trophy, William Todd memorial trophy, Merdeka cup. दूसरी तरफ है फुटबॉल, बास्केटबॉल, क्रिकेट। तो पहला है C K Naidu trophy. C K Naidu trophy किससे संबंधित है? जैसा कि आप सबको पता है क्रिकेट से, तो एक का सी हो जाएगा। दूसरा है William Todd memorial trophy. William Todd memorial trophy basketball से है, तो दो का बी हो जाएगा। मर्डेका कप, मर्डेका कप संबंधित है फुटबॉल से, तो तीन का ए हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे C K Naidu trophy cricket, William Todd memorial trophy basketball, Merdeka cup football, option number C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे दोस्तों। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे वीडियोज बनाती रहूँ। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में टूर्नामेंट से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को रखा जाएगा। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।